प्रेंट्स स्वागत है आप सभी का यर गार्डिन पार्टनेर लब यर गार्डिन की एक और नई वीडियो में आज हम ग्रो करेंगे ब्लू पी फ्लावर सीट से ये वाले जो आप फ्लावर्स देखते हैं जिनकी कुछ इस तरह की बड्स होती है और इस तरह के फ्लावर्स हो ब्लू पी फ्लावर्स की वाइट वाली वैराइटी है इसमें इसकी जगा ब्लू वाली वैराइटी के आती है आपने इसको देखा होगा इसको सीट से ग्रो करना बहुत जादा इजी है तो इसकी जो सीट सोते वो आपको मार्केट से खरीने की ज़रूत नहीं है इसकी जो अंदर हमारे जो सीटस है वो रहते हैं लेकिन आपके जो ये ग्रीन वाली जो फली है उसमें आपको इसके गरोओ करने वाले सीटस नहीं मिलेंगी इस ताइम पर ये बिल्कुल खाली होती है जब इस ब्राउन हो जाती है और ब्लैकिस टाइप होने लगती है तब इसके अंदर जो seeds होते हैं वो आपको मिल जाते हैं तो आप मैं आपको दिखाता हूँ सूखी वाली फली ये वाली जो आप कुछ फलिया देख रहे हैं ये blue pea की फलिया है जो की brown होकर सूख चुकी है इसी के अंदर हमें इसके seeds मिलेंगे अब हम इसको खोलेंगे आपको इसको खोलके इसके अंदर की seeds निकाल लेना है खुछ इस प्रकार अगर आप इसको बीच में से दबाएंगे तो ये खुल जाएगी और खुलने के बाद इसके अंदर आपको मिल गए हैं इसके seeds तो हम इसके सीट्स को बाहर निकाल लेंगे तो यह आप देख रहे हैं यह हैं ब्लू पी के सीट्स यह काफी जादा छोटे होते हैं और इसके जो सीट्स होते हैं वो आपको थोड़े थोड़े मूं के दाने जैसे भी लगेंगे इसी से हमारी वाइन ग्रो होगी तो अब हमें सारे के सारे फलियों में से सीट्स निकाल लेने हैं सारे के सारे ब्लू पी सीट्स को इन छे फलियों में से एक प्लेट में निकाल लिया है इसे ग्रोव करने के लिए आपको कम से कम चार इंच के पॉट की ज़रुरत होगी प्लास्टिक का, सीमेंट का, क्ले का, सॉयल का किसी का भी पॉट ले सकते हैं और इसमें आपको जो पॉटिंग मिक्स है वो आपको लेना है सेवेंटी परसेंट गार्डन सॉयल, ट्वेंटी परसेंट वर्मी कमपोस्ट या फिर गोबर की खाग और टैन परसेंट अगर आपके पास सेंड नहीं हो तो आप सेंड की ज़रेगा कोको पेट भी मिला सकते है सेंड और कोको पीट मिलाने से हमारी जो सॉयल होती है वो बेंट रिंड बन जाती है अगर आपके पास वर्मी कमपोस्ट और कोको पीट या पर सेंड भी नहीं है तो आप इसको सिर्फ सॉयल में भी उगा सकते हैं तो आप हम सारे के सारे सीट इसके उपर अच्छे से डिखेर के diver के डाल देगे हमें सारे के सारे सीट को दूर-दूर ढलना है पास पास नहीं डालना है यह मैंटे ब्लू और वाइट वाली वैराइटी दोनों के ही सीट एक साथ एकी कार्ट में डाल दिये हैं जिससे मुझे एक ही पॉट में दोनों तरह के फ्लावर्स के लिए मिल लगे तो हमने अपने सारे के सारे सीट्स को इसमें डाल दिया है आप देख सकते हैं हमने अपने सारे के सारे सीट्स के इसमें डाल दिया है कम रोशनी की वज़े से अगर आपको दिख नहीं रहो तो वों नहीं हमें अपनी फिंगर से यॉया किसी टूल से दूर-दूर करना है और अब हम इसमें ऊपर से अप्ना यही वाला पॉर्टिंग मिक्स डालेंगे हमें अच्छे से अपने पॉर्टिंग मिक्स को चारो तरफ फैला के डाल देना है और ज्यादा उची लेयर अपन को नहीं बनानी है पॉर्टिंग मिक्स को और हमें अपने सीट्स को बहुत गहरा भी नहीं लगाना है नहीं तो हमारे तो सीट्स हैं उनको जर्मिनेट होने में बहुत जादा टाइम लगेगा और आप हमें इसे बिल्कुल हलका हलका सा प्रेस कर देना है और प्रेस करने के बाद हम इसमें वाटर को स्प्रे करेंगे हमें पूरे के पूरे पॉर्ट में चारो तरफ अच्छे से वाटर को स्प्रे कर देना है हमें इसके लिए अपनी जो सॉइल है उसको अच्छे से वैल ड्रेंड रखना होगा और इसमें हमें मॉइस्टर रखना पड़ेगा और चार से पास दिन बाद ही इसके लिसीट से वह ग्रो हो जाएंगे यह बहुत तेजी से ग्रो होने वाली वाइन है इसको आप अपने घर में जरूर लगा इसके फूल भी बहुत सुन्दर लगते हैं देखने में तो प्रेंट्स आज की वीडियो में मस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाइ स्टे होम स्टे से